नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी दो सलाई पर के फंदे, दो सलाई से हम फंदा कैसे तैयार करेंगे। ये दो सलाई से फंदा तैयार करने पर जो हम पहला सलाई बनाते हैं उसमें किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आती है और बहुत ही आसानी से बनता है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि दो सलाई पर कैसे फंदे को तैयार करें जिससे कि हमारा बनाने में बहुत ही आसान हो जाए। तो देखिए, हम दो सलाई लेंगे पहले और इसको धागा को जहाँ तक जितना बड़ा आपको बनाना हो, जितना फंदा बनाना हो, उसके अनुसार आप धागा को इस तरह से निकाल लीजिए। और उसके बाद या तो आप यहाँ पर एक फंदा बना लीजिए इस तरह से, और या नहीं तो इस तरह से भी आपका बन जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, हम इस तरह से फंदा बना लिए हैं और इसको दोनों सलाई पर एकदम अच्छे से डाल देना है और इसको टाइट कर लेना है। देखिए, दोनों सलाई पर हम एक बराबर करके डाल लिए हैं। अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, जिससे कि हम ये बनाएंगे इसको हम रखेंगे, जो छोटा वाला जो हम निकाले हैं जितना फंदा बनाने के लिए, इसको हम इधर आगे की ओर रखेंगे और इसको जिससे कि हम बनाएंगे ये जिस पे कि आपका सारा ऊन है, गुला है, इसको आप उधर रखिए और इसको आप इस तरह से उंगली को डालिए। अंगूठा के तरफ छोटा वाला धागा रहना चाहिए और बड़ा वाला धागा जो है इस उंगली के तरफ रहना चाहिए और इसको इस तरह से डाल करके और ऐसे पलटाना है। पलटाने के बाद देखिए यहाँ पर हमारा दोनों सलाई एक बराबर से है। अब यहाँ पर हम दोनों सलाई में इसको इस तरह से चढ़ाएंगे और इसको इस तरह से इस उंगली के धागा को सलाई पर ऐसे चढ़ा देंगे और अंगूठे वाले को फिर से वापस से इसको निकाल करके ऐसे खींच लेंगे। तो देखिए यहाँ पर फंदा तैयार हो गया। अब फिर हम उसी तरह ऐसे पलटाएंगे। पहले इस अंगूठे वाले धागा को ऐसे सलाई में डाल देंगे बीच से। देखिए अब इस उंगली के धागा को सलाई के ऊपर से ऐसे रख देंगे और अंगूठे वाले को फिर से वापस से ऐसे निकाल लेंगे। फिर देखिए इस तरह से डाले, ऐसे निकालेंगे, फिर इस तरह से डालेंगे, फिर इस धागा को रख के ऐसे निकाल लेंगे। तो हमारा अच्छा सा बॉर्डर ये फंदा तैयार होते जाएगा। देखिए इस तरह से फंदा आपका और जब आप सीख जाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी जल्दी और बढ़िया से फंदा बनना शुरू हो जाएगा। इस तरह से आपका ये फंदा जो है, जितना आप फंदा बनाना चाहेंगे उतना फंदा तुरंत बन जाएगा। इसको बनाने में आपको परेशानी नहीं होगा, क्योंकि फंदा बनाने में बहुतों को बहुत परेशानी होती है, लेकिन इस तरह से अगर आप फंदा बनाएंगे तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। तो इस तरह से देखिए, डाले निकाले, फिर इस तरह डाले, इस उंगली के धागा को डाले, ऐसे निकाले। तो इस तरह से देखिए कितना तेज़ी से बनेगा ये फंदा। और फंदा बनने के साथ ही देखिए ये इसका किनारे पे ये जो चेन बनता है बड़ा ही खूबसूरत बनता है। और ये जो हमारा फंदा बनता है ये जल्दी खुलता नहीं है और बहुत ही खूबसूरत बनता है। इस तरह से देखिए हम यहाँ पर जितना फंदा आपको तैयार करना है उतना फंदा तैयार कर लेना है। अब इस फंदा को हम क्या करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले इस पे डाल करके एक गांठ दे देंगे। देखिए इस तरह से, इस तरह से एक गांठ दे देंगे तो ये बहुत ही आसान हो जाएगा और खुलेगा नहीं, बहुत ही अच्छे से बनेगा। अब क्या कीजिए, इसको इस तरह से पलटा करके एक सलाई को ऐसे पकड़िए और एक सलाई को इस तरह से धीरे से इससे निकाल लीजिए। देखिए हम निकाल लिए हैं और ये हमारा तैयार हो गया है। देखिए और ये कितना अच्छा और इसमें जो है सलाई पे पूरा लूज हो गया है। अब इसको जो हम बनाएंगे तो इस पे हम आसानी से बना सकते हैं। अब जैसे देखिए हमको जो बनाना होगा इस पर हम आसानी से ऐसे सलाई को डालेंगे और आसानी से सीधा उल्टा सभी को हम आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, मेरा ये तरीका कैसा लगा, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और ढेर सारा शेयर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.